विडियो में हम लोग बताएंगे कि भाई डेरील जो है डेरील जैसा कोई ब्रॉलर ही नहीं है और उसके बाद मैं एक टीन कॉम्बो लिया हूँ डेरील रोजा और ये एल पीमो का तो देखेंगे कि डेरील में कितना छॉक्त ओभी हम लगाते हैं और देखते हैं तो लो में हम पास है उसके बाद रोजा और एल प्रीमो ऑफंऑ जो पहले डेरील से बहें है कि यृल से धुर्स 干ार बढ़ा sólo इसा कर दीन टीना है तो बापरे yield तो कम किया इसके पास जो हे वो मतलब long range है और मेरे पास सायद mid range है मतलब सायद के mid range ही है ट्यूंकि इसमें न short range एन long range है सो ये तो मुझे damage दे रहा है भाई बहुत damage दे दिया है यार इसे हलका damage अर्बाई बहुत हें कम हो गया भाई एबलीटी में जल्दी पीछे भाग भाई मादर चुछ बाग अरे बाई एक्दम उर्टरेंज में जा के बाई दो दिया मैं इसका जो अबलीटी ने डैर्ल का उसके कोई मतलब कमपेटिशन ही नहीं है तो अभी जाएंगा और अबलीटी तो तुराद पहुंचके आरे विजार्ड है तो विजार्ड को तुराद मार देंगा भाई साव इसका कुछ नहीं होने वाला है डैर्ल के सामने एकदम जीरो है विजार्ड भाई क्योंकि उसका इस्पल का फरक ही नहीं पड़ता है जब इ अब भाले दिवाल से तीछे भागे लेकिन भाग गया वह सो उसका फूरा हो चुका है सेवंटी फाइव हंडडड और मेरा हेल्प 6,000 अभी तो भाई साव उसका हिल्फ ज्यादा है लेकिन मेरा एबलीटी से उसका बहुत सारा है वह भी अबलीटी यूज किया है और उसका 1000 HP और मेरा 2000 HP भाई 200 HP और जीत गया देखा डेरिल बहुत खतरनाक है आप तो यूज करो और उसके बाद रोजा भी बहुत अच्छी है और एल प्रीमो तो भाई लास्ट के लिए बचाईए सो उमीद करता हूं आपको गेमप्ले अच्छा लगा अगर अच्छा लगे तो ल मिलते अगले वीडियो में बाई